भारतीय पंचांग के अनुसार फागुन मास के कृष्ण पक्ष में पूर्णिमा तिथि पर होलिका दहन का आयोजन किया जाता है, जबकि चैत्र माह की प्रतिपदा तिथि को रंग वाली होली खेली जाती है। आइए जानते हैं कि इसके पीछे क्या कारण है। अत्यंत शक्तिशाली, घमंडी और स्वयं को भगवान घोषित करने वाले राजा हिरण्यकश्यप का अहंकार जलाकर राख कर देने वाले प्रसंग को सदैव अपनी स्मृति में बनाए रखने के लिए होलिका दहन का आयोजन किया जाता है। होलिका दहन 2022 का शुभ मुहूर्त एवं समय। इस वर्ष होलिका दहन 17 मार्च 2022 को पूजन का शुभ मुहूर्त शाम नौ बजकर छः मिनट से रात्रि दस बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। होलिका दहन का समय एक घंटा दस मिनट है। इसी मुहूर्त में होलिका दहन करना अत्यंत शुभ है। पूर्णिमा तिथि 17 मार्च को दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट से प्रारंभ होगी, जो कि 18 मार्च को दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। इस दिन भगवान विष्णु के चौथे अवतार भगवान नरसिंह की पूजा की जाती है। इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करके उत्तर दिशा की तरफ मुख करके होलिका का पूजन करना चाहिए। होलिका पूजन के लिए आवश्यक सामग्री। होलिका पूजन के लिए आपको गाय का गोबर, फूलों की माला, गंगाजल या शुद्ध पानी, सूत, पांच प्रकार के अनाज, रोली, मौली, अक्षत, हल्दी, बताशे, रंग, फल और फलों से बने थाल की आवश्यकता होगी। पूजा का आयोजन करते समय भोग के लिए मिठाई अवश्य रखें। होलिका दहन की पूजन विधि एवं नियम। होलिका दहन के दिन आपको सुबह जल्दी उठना चाहिए और स्नान करना चाहिए। इसके बाद आपको होलिका व्रत का पालन करने की शपथ लेनी चाहिए। दोपहर में जिस स्थान पर होलिका दहन पूजन होती है, उस स्थान को अच्छी तरह से साफ करें। फिर सफाई के बाद आपको होलिका दहन के लिए सूखी लकड़ियाँ, सूखे कांटे, गोबर आदि की व्यवस्था करनी है। फिर गाय का गोबर लें और प्रहलाद और होलिका की मूर्तियाँ तैयार करें।
भगवान नरसिंह की आराधना के लिए सभी आवश्यक वस्तुओं को तैयार करें। एक एक करके आगे बढ़ सकते हैं या परिवार के सदस्यों के साथ आपको होलिका के तीन चक्कर लगाने होंगे। फिर नरसिंह भगवान का नाम लें और अपने हाथ में पांच प्रकार के अनाज लें और इसे अग्नि में डाल दें। पवित्र अग्नि के फेरे पूरे करते समय होलिका को ढकने के लिए एक कच्चा सूत लें। इसके अलावा अर्घ्य भी दें। पवित्र अग्नि में गाय के गोबर, सूखे चने, जौ, गेहूं आदि की एक स्ट्रिंग या बाल डालें। फिर होली के रंगों को गुलाल की तरह पवित्र अग्नि में डालें और होलिका को जल अर्पित करें। अंत में जली हुई आग की कुछ राख को इकट्ठा करें और इसे अपने घर में रखें और इसे आप घर में छिड़क भी सकते हैं या माथे पर तिलक के रूप में भी लगा सकते हैं। होलिका की राख में से एक छोटा सा भाग निकालकर इसकी एक पोटली बनाकर इसे अपने घर में सुरक्षित रख लें। यह पोटली हिरण्यकश्यप जैसे शक्तिशाली और अहंकारी व्यक्तियों से आपकी रक्षा करेगी।